तो परिणाम को कारण माननी की भूल कर देते हैं हमें ही लगता है कि ये मेरे साथ कुछ तो भी बुरा घट रहा है ये बुरा हो रहा है ये वो नहीं रहा है ये परिणाम दिखाई दे रहा है जो मैंने अलड़ी किया था करम पिर वो चाहने मैंने फिजिकली किया हो, यानि शरीर से किया हो, मन से किया हो, अपनी वाणी से किया हो, यानि जबान से किया हो, तो उस कर्म का जाने कर या अजाने में, उस कर्म का नतीजा जो है वो आज है मेरा, और अगर मुझे ये नहीं चाहिए न, तो मुझे ये समझना होगा कि मुझे कैसे causes create करने हैं और इस परिणाम को मुझे और ज्यादा देकर या उसके बारे में negative सोचकर नए causes ये नए कारण नहीं create करने हैं नहीं तो मैं और ऐसे ही परिणामों को अपनी जिन्दगी में लाती रहा हुआ